हेलो फ्रेंड्स, मैं कीर्ति अपने channel gardening with Kirti verma में आप लोग का हार्दिक स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में मैं kalanchoe, hybrid kalanchoe के केयर टिप्स के बारे में आप लोगों से बातें करूँगी। साथ में बताऊँगी किस तरह मैं इसे गर्मियों में और बरसात में बचा के रखती हूँ। फ्रेंड्स, kalanchoe जो होता है फ्रेंड्स, ये सेकुलेंट फैमिली से बिलोंग करने वाला फ्लावरिंग प्लांट है फ्रेंड्स, और सर्दियों का बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट है। देखिए मेरे प्लांट में कितने ज़्यादा फ्लावर्स हैं और सभी को मैंने सात इंच के पॉट में लगा के रखा है फ्रेंड्स। इसे बहुत ज़्यादा बड़े पॉट की ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि जितने बड़े पॉट आप दीजिएगा उतना ही इसमें पानी होल्ड होगा और आपका प्लांट ख़राब हो सकता है। तो चलिए फ्रेंड्स, पहले इसकी मिट्टी की बात करते हैं। तो जब भी आप मिट्टी बनाएं तो वेल ड्रेन बनाएं, one part garden soil, one part compost और वन पार्ट सैंड मिला के इसका वेल ड्रेन सॉइल बनाएं फ्रेंड्स। उसमें नीम खली भी अवश्य मिलाएं कि क्योंकि नीम खली फर्टिलाइज़र के साथ साथ एक एंटी फंगल भी होता है फ्रेंड्स, और जड़ से होने वाले सभी बीमारियों को ये दूर करता है, प्लांट आपका सेफ रहता है। तो देखिए मेरा प्लांट कितना अच्छा फ्लावरिंग कर रहा है, एक पत्ती भी इसमें नहीं दिख रही है फ्रेंड्स। और इस सभी को मैंने कटिंग से तैयार किया है। ऑरेंज कलर वाला जो है ना फ्रेंड्स, उसे मैंने कटिंग से तैयार किया है और रेड कलर वाला इस साल मैंने अपने गार्डन में इसे शामिल किया है फ्रेंड्स। तो देखिए मिट्टी कितनी भुरभुरी है और पानी तभी देना है इसमें जब इसका अपर सॉइल सूख जाए, यानी टॉप सॉइल इसका सूख जाए तभी पानी इसमें देना है। और देखिए देसी kalanchoe, इसका रख रखाव बहुत आसान होता है, यह बहुत हार्डी प्लांट होता है, किसी भी सॉइल मिक्सर में आसानी से लग जाता है। लेकिन hybrid kalanchoe का हमें देखभाल करना पड़ता है फ्रेंड्स। तो देखिए कितना खूबसूरत है। सभी मेरा जो hybrid kalanchoe है सभी डबल पेटल वाला है, ऐसे सिंगल पेटल वाला भी इसमें आता है। और फ्रेंड्स गर्मियों में इसकी ग्रोथ रुक जाती है, इसका फ्लावरिंग रुक जाता है, लेकिन जैसे ही बरसात आता है वैसे हल्की हल्की इसमें ग्रोथ शुरू हो जाती है और बरसात के बाद इसमें पूरी तरह से अच्छी तरह से ग्रोथ हो जाती है। अक्टूबर मंथ में इसका ग्रोथ पूरा हो जाता है फ्रेंड्स, और नवंबर से इसमें फ्लावरिंग शुरू हो जाती है जो कि मार्च तक चलती है। अगर आप इसका रख रखाव अच्छी तरह से करेंगे तो इसमें फ्लावरिंग मई तक होती रहती है। तो फ्रेंड्स देख रहे हैं अप्रैल के मंथ में भी मेरे यहाँ कितनी अच्छी इसमें फ्लावरिंग है। सभी को मैंने ग्रीन नेट के नीचे रख दिया है। और फ्रेंड्स सनलाइट बहुत ज़रूरी होता है इसके लिए, लेकिन सुबह का तीन से चार घंटे का सनलाइट ज़रूरी है, जाड़े में भी। उसके बाद इसे छाया भी मिले तो कोई बात नहीं है। फ्रेंड्स इसे फर्टिलाइज़र ऑर्गेनिक ही दीजिए, केमिकल फर्टिलाइज़र इसे बिल्कुल ना दें। फर्टिलाइज़र के रूप में इसे सो गोबर की सड़ी हुई खाद या वर्मी कंपोस्ट दीजिए फ्रेंड्स। और ये एसिडिक वाले से पसंद है तो आप जो नॉर्मल चाय की पत्ती होती है उसे रात भर एक गिलास पानी में भिगो के रख दें एक चम्मच, और सुबह उसमें एक गिलास और पानी मिला दें फ्रेंड्स, फिर उसे प्लांट को दें। देखिए फ्रेंड्स, मेरा देसी kalanchoe भी काफ़ी अच्छी तरह से फ्लावरिंग कर रहा है और बहुत ही हार्डी प्लांट होता है, इसे किसी भी केयर की ज़रूरत नहीं होती है। और hybrid kalanchoe को तो देखभाल करने की ज़रूरत होती है फ्रेंड्स, जितना ही देखभाल कीजिएगा उतना ही इसका जो फ्लावरिंग होगा अच्छी तरह से होगा। और जो भी स्पेंड फ्लावर्स हैं फ्रेंड्स, उसे आप कट करके निकाल दीजिए। फ्रेंड्स, इसके जो फ्लावर्स होते हैं वह एक महीने से लेकर डेढ़ महीने तक प्लांट में लगे रहते हैं, यानी लॉन्ग लास्टिंग इसकी फ्लावरिंग होती है और बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। फ्रेंड्स, देख रहे हैं कितनी खूबसूरती के साथ इसमें फ्लावरिंग हो रही है। और देखिए कुछ प्लांट मेरे फ्लावरिंग करना बंद कर दिए हैं, तो मैं यहाँ कैंची से इसे हटा दे रही हूँ फ्रेंड्स, तभी ये प्लांट आपका सर्वाइव करेगा। फ्लावर्स कट कर देने के बाद आप इसे किसी छायादार जगह पे रख दीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, हम बात करते हैं इसके गर्मियों में इसके रख रखाव की। तो फ्रेंड्स, इसे गर्मियों में बिल्कुल शेडी एरिया में रख दीजिए या ऐसे जगह रखिए जहां हल्की सी छन छन के धूप आती हो। तो मैं तो क्या करती हूँ कि सबको जो मेरा प्लांटर स्टैंड है उसी के नीचे रख देती हूँ फ्रेंड्स, क्योंकि वहाँ ज़्यादा धूप नहीं लगती है। और गर्मियों में सप्ताह में इसे अगर दो दिन भी पानी दीजिएगा तो खूब अच्छी तरह से ये सर्वाइव करेगा। और इसे खाद डालने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स, क्योंकि गर्मियों में इसे अगर खाद डालिएगा तो आपका प्लांट ख़राब हो सकता है। तो इसे मेनली उसे धूप से बचाना रहता है। और बरसात में क्या कीजिए कि ऐसे जगह रखिए जहां बरसात का डायरेक्ट पानी इसमें नहीं पड़ सके, क्योंकि इसमें फंगल ग्रोथ बहुत तेज़ी से होता है और आपका प्लांट मर सकता है फ्रेंड्स। अगर ऐसा लगे कि आपका प्लांट मर रहा है, अब नहीं बच सकेगा, तो आप इसका कटिंग लेके तुरंत इसे लगा दीजिए, क्योंकि कटिंग बहुत जल्दी इसका ग्रो हो जाता है। तो मेरा भी प्लांट ख़राब हो गया था फ्रेंड्स, ऑरेंज वाला, तो उसका मैं छोटा-छोटा कटिंग बचा के मैंने लगाया था, जिससे मैंने पांच प्लांट तैयार किया है। तो इस तरह इसका रख रखाव बरसात में कीजिएगा फ्रेंड्स। और हमेशा इसमें फंगीसाइड पाउडर का ज़रूर छिड़काव करते रहिए और पानी में भी डालिए। साफ फंगीसाइड पाउडर को पानी में घोल के इसमें इसके मिट्टी में भी डालिए। देखिए फ्रेंड्स, ये मेरे देसी kalanchoe, ये भी कुछ प्लांट्स में अब फ्लावरिंग करना बंद कर दिए, तो इसे भी मैं कट करके रख दूंगी। और इसे भी मैं छायादार जगह पे रखूँगी, क्योंकि इसे धूप में रखती हूँ तो इसका जो लीफ होता है बिल्कुल रेड कलर का हो जाता है और ये भी मर सकता है। वैसे तो जल्दी ये मरते नहीं है देसी kalanchoe, लेकिन मैं सभी को उठा के शेडी एरिया में रख देती हूँ फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, बरसात में से पानी से अवश्य बचाएं, बरसात के पानी से तो आपका प्लांट बचा रहेगा। अगर डायरेक्ट पानी में रख दीजिएगा बरसात के पानी में तो इसमें फंगल ग्रोथ हो जाते हैं और प्लांट बिल्कुल सर्वाइव नहीं कर पाते हैं फ्रेंड्स। तो चलिए फ्रेंड्स, बस आज के लिए इतना ही, फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। अगर मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। Bye friends, take care, happy gardening.